जैसे दिया रहेगा तो वहाँ पर इनिस्यल वेलोसिटी हम लोग इस फर्मूला को पूट करके निकाल सकते हैं यह मैक्स का फर्मूला हो जाएगा हमें y कंपोनेंट अगर नोन है तो और यह होता है equation of trajectory जो x और y में relation बताता है इसमें हमें time नहीं होता है दिया रहता है x और y कोडिनेट में हमें relation बताता है और यह उसका simplified form है x tan theta को common करके थोड़ा सा simplified कर दिया है r range है यहाँ पर students और कोई भी quadratic equation हमें दिया गया है तो यहाँ पर x coefficient होता है वो tan theta के equal होता है अगर इससे compare करें तो इसको equation से compare करें और b जो होगा x पर coefficient जो होगा tan theta divided by r हो जाएगा यहाँ पर इसको multiply कर लेंगा और यह जो formula होता है students h equals to half g t1 t2 यह होता है कि किसी point पर अगर height h पर है तो यहाँ से यहाँ तक जाने में अगर t1 time लगा और वहाँ से ground for land होने में t2 time लगा तो यह जो re-lesson होता है height और t1 t2 में re-lesson हो जाता है कभी कभी एक question हमें दिया रहता है